सभी को प्रेम नमन। गुरु की कृपा का अब हम अनुभव करते हैं। गुरु की कृपा कैसे पाई जाती है, परमात्मा को कैसे अनुभव किया जाता है, हम आज बात करेंगे इस पे। राइट, तो इसमें हम सब पर परमात्मा की बड़ी कृपा है, रहमत है, ब्लेसिंग है। ब्लेसिंग की बहुत सारे तरीके हैं। हमें कई बार पता नहीं चलता कि सचमुच भगवान हमारे साथ हैं। हमें कैसे पता चले कि भगवान हमारे साथ हैं? मन में कभी-कभी ये डाउट भी आ जाता है क्योंकि उसे देखा नहीं है। आम लोग जो बहुत लॉजिकल होते हैं, बहुत तार्किक लोग होते हैं ना, वो बड़े सवाल खड़े करते हैं। वो सवाल खड़े करते हैं कि जिसको तुमने देखा नहीं, तुम उस भगवान को कैसे मान सकते हो, तुम उस पर कैसे भरोसा कर सकते हो कि वो जो करेगा तुम्हारा अच्छा ही करेगा, तुम्हारा भला ही करेगा। बड़े अच्छे खासे भक्त लोग भी ऐसे लोगों के कारण जो है वो विभक्त हो जाते हैं, वो टूट जाते हैं, वो अपने मार्ग से हट जाते हैं, विचलित हो जाते हैं। और खास तौर पे जब ये कहने वाले लोग होते हैं कि तुम्हारे जीवन में तो दुख कम ही नहीं होके दे रहे, तुम भक्ति मार्ग पर चल रहे हो, तुम्हारे दुख और बढ़ते जा रहे हैं, तुम्हारी परेशानियां और बढ़ रही हैं, हमें देख कैसे मजे ले रहे हैं। आमतौर पे ऐसे लोग आपको बहुत मिलेंगे, राइट? ऐसे मजे लेने वाले लोग बहुत मिलेंगे। और ये लोग बड़े शैतानी प्रवृत्ति के होते हैं और आपको भी बड़े अच्छे खासे जो परमात्मा की तरफ जुड़े हुए साधक लोग होते हैं उनको भी ये लोग विचलित करने में बहुत बार कामयाब हो जाते हैं, अगर एक भक्त का विश्वास पक्का नहीं है तो। अब इसकी अलग-अलग स्टेजेस होती हैं कि विश्वास किसका कितना पक्का है, इसका इस तक आपको लाने के लिए क्या किया जाता है। तो परमात्मा बहुत कुछ करता है आपके जीवन में कि आपको पक्का करे। उसके लिए बहुत सारे तिकड़म लगाए जाते हैं। आपको कैसा पता चले कि परमात्मा की कृपा आपके साथ है? आइए कुछ बातों से मैं आपको पहले इंडिकेट कर दूं ताकि आपको भी ये बात समझ में आ जाए, क्योंकि बहुत सारी गलत फहमियों का शिकार हैं लोग जो आज भी, आज भी ऐसे लोग हैं जो सीधी सीधी हमेशा कोई इनके जीवन में गलती हो जाए उनका पहला इल्जाम परमात्मा पर होता है। पहला इल्जाम परमात्मा पर, हे भगवान तू तो सब देख रहा था, तूने सब ठीक क्यों नहीं किया, तूने सब ठीक क्यों नहीं किया? क्योंकि उन्हें ऐसा बताया जाता है कि तुम भगवान के रास्ते पर चलोगे ना, सब कुछ अच्छा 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 हो जाएगा। ये बात सत्य है, ये सत्य है। फाइनली सब कुछ अच्छा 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 ही हो जाएगा। एक ऐसा टाइम आएगा सारा संसार आपके आगे नतमस्तक होगा। लेकिन ऐसी स्थिति आने से पहले आपको बहुत सारी स्टेजेस से गुजरना पड़ता है। इससे पहले कि लोग आपको नतमस्तक हों आपके आगे, आपको यूनिवर्स की, परमात्मा की उस परीक्षाओं से गुजरना पड़ता है कि जब इस व्यक्ति को ऊंचा उठाया जाएगा, जब हजारों लोग इसके आगे नमस्कार करेंगे, तो ऐसा तो नहीं ये अहंकार में भरकर अरे मेरे जैसा कोई भक्त नहीं, ऐसा तो नहीं कहने लगा शुरू कर देगा ये। ये परमात्मा बड़ी गहराई से परखता है, बड़ी गहराई से परखता है। तो ऐसी गलत फहमियों से वो पहले से ही हटा देता है। आपने देखा, जैसे महाभारत का उदाहरण सामने लेकर चलिए। महाभारत के उदाहरण में अगर आप शुरू की स्टोरी देखो, शुरू की स्टोरी देखो तो हर जगह पर कौरव जीतते हुए दिखाई पड़ते हैं। राज्य उनके फेवर में, भीष्म पितामह उनके साथ, उनके गुरु द्रोणाचार्य उनके साथ, सारे लोग उनके फेवर में, विदुर जैसे लोग उनके फेवर में, मतलब उनकी तरफ फाइनली चाहे कुछ भी करते हों। और पांचों पांडवों की जिंदगी में जो आ रहा है, सारी समस्याएं, मतलब सब मुसीबतें इन्हीं के ऊपर चली आ रही हैं, कोई पूछने वाला हो तो। फाइनली जय जयकार हुई, लेकिन जिस परिस्थितियों से ये गुजरे, आप इंटरमीडिएट अगर किसी भी एक स्टेज को उठाकर देखो तो देखो क्या हालत इनके साथ हुई है। आप खुद देखो कितनी चीजें डिफिकल्टी पता चलती हैं कि इनके साथ कितनी कितनी हालत खराब हुई इनकी, पांडवों की, आप सभी जानते हैं। तो क्या उनके फेथ को क्या परमात्मा जानते नहीं थे? भगवान श्री कृष्ण फिजिकली मौजूद थे उनके साथ, कितनी बार फिजिकली मौजूद थे, लेकिन आप ये सोचे कि सब कुछ उनके जीवन में अच्छा था, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। कितनी परीक्षाओं से गुजरना पड़ा। बचपन में जहर देकर भीम को उसमें गिरा दिया गया, उनके ऊपर कितने तरह के इल्जाम लगाए गए, उनका सारे राज्य से उसे हटा दिया गया, पदच्युत कर दिया गया, दूर कर दिया गया उसे, और फाइनली उनको देश निकाला दे दिया गया, सारा ज-, सारा कुछ छीन लिया गया उनसे, लाक्षागृह में उन्हें डाला गया। कितने कितने ऐसी ऐसी क्रियाएं हुई जिससे पता चलता है कि उनके, उनका जीवन कोई आसान जीवन तो बिल्कुल भी नहीं था। ठीक है, अब ये जो सवाल पैदा होता है कि भगवान मेरे साथ हैं अथवा नहीं है, ये इस, ये सब आपके उन्हीं सवालों का जवाब है जो अधिकतर लोग पूछते हैं। तो पहले उसको क्लियर कर लेते हैं। भगवान साथ होने के लिए अगर आपके साथ हैं तो ये डेफिनेट समझ लीजिए कि जो भी काम आप करेंगे वहां पर आपको मुश्किलें आएंगी। ऐसा मत समझिए कि वैसे मुश्किलें नहीं आती और भगवान साथ होंगे तो ज्यादा मुश्किलें आएंगी। कुछ दोनों ही बातें हैं। वैसे भी मुश्किलें तो किसी भी काम में आती ही आती हैं, लेकिन भगवान साथ होंगे, ईश्वर साथ होंगे तो डेफिनेटली उसमें कुछ मुश्किलें ज्यादा ही आएंगी। आपको देखा जाता है, क्योंकि लोग तो अपने झूठ से, लोग तो अपने पाखंड से वहां से निकलने की कोशिश करेंगे। जैसे मान लीजिए आप कोई कंपनी लगा रहे हैं, आप कोई फैक्ट्री सेटअप कर रहे हैं, आप कोई मकान खरीद रहे हैं। नॉर्मल इंसान को लगता है कौन सी बड़ी बात है, ठीक है, ऐसे ऐसे करके काम शुरू किया और काम शुरू हो गया। पर एक साधक के जीवन में ऐसा आसानी से नहीं होता। उसके जीवन में, क्योंकि वो सच के रास्ते पर चल चलाता है परमात्मा उसे, वो झूठ करके, कपट करके, किसी का पैसा हड़प के, किसी को धोखा दे के वो अपना काम करा ले, ऐसा उसकी नियति में नहीं होता, राइट। और अगर उसकी नियति में होता है तो वो भक्त है ही नहीं। हम देखते हैं तो भक्ति के लिए कुछ चीजें हैं, सत्य की राह पर मुश्किल जरूर होत-, होती हैं। सत्य को, सत्य को डराने की कोशिश की जा सकती है, सत्य घबरा सकता है, लेकिन झुकता नहीं। ये बात अच्छे से याद रखिए, घबरा सकता है, परेशान हो सकता है, सत्य को परेशान किया जा सकता है, लेकिन झुकाया नहीं जा सकता, मिटाया नहीं जा सकता। तो परेशान होने की डेफिनेट कोशिशें होती हैं। एक बार फिर मैं वही कौरव वाला उदाहरण देके देख रहा हूं, बड़ा मजा लिया उन्होंने, भीम को कैसे जहर देकर नीचे गिरा दिया, वो फाइनली कल्याण हुआ, भीम वहां से अतुल बलशाली होकर निकला, राइट। लेकिन एक बार तो उन्होंने अपना काम कर दिया ना। आपको लगेगा कि असत्य जो है वो बड़ा बलवान है, बड़ा पावरफुल है। तो ये याद रखिए कि परमात्मा के रास्ते पर चलते हुए मुश्किलें तो आएंगी। अगर जीवन में सब कुछ ठीक-ठाक चल रहा हो और कोई भी समस्या ना आ रही हो किसी भी तरह से, तो परमात्मा से पूछ लेना चाहिए कि जी सब ठीक-ठाक है, आपको मैं भूल तो नहीं गया हूं, आपको मैं भूल तो नहीं गया हूं, क्या आपको याद हूं मैं? जरूर पूछ लेना चाहिए परमात्मा से। तो विफलताएं आएंगी, हताशाएं आएंगी, निराशाएं आएंगी, जब तक होगा तब तक आपकी आंख नहीं खुल जाती। और इसमें सब बातें शामिल हैं, इसमें वो बातें भी शामिल हैं कि आपके अपने भी आपके ऊपर क्वेश्चन मार्क करेंगे। और ये सबके साथ होता है, ये सबके साथ होता है, कोई ये मत समझ लो कि आपके साथ हो रहा है। संत तुकाराम जी संत एकनाथ जी साउथ के संत हुए हैं, गुरु नानक साहब जी क्या उनके ऊपर लांछन नहीं लगे? हमारे सदगुरुदेव भगवान क्या उनके ऊपर लांछन नहीं लगे? कबीर साहब जी क्या उन पे नहीं लगे? मीराबाई, इन सबके जीवन बड़े स्मूथ रहे हैं क्या? नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता। प्रॉब्लम आती है तो पता होना चाहिए पहले से, कोई ये ना समझ ले कि सब कुछ ठीक रहेगा, ऐसा नहीं है। तो प्रॉब्लम आएंगी आपकी आंख खोलने के लिए, संसार से आपका राग तोड़ने के लिए, संसार के प्रति आपकी अटैचमेंट तोड़ने के लिए। आपका जीवन ऐसी मुश्किल घड़ी से गुजरे, आपको लगेगा कि आपसे बड़ा दुखी संसार में कोई और नहीं है। आपके जीवन में दुख अपनी चरम सीमाओं पर रहेगा और आप शायद इसका कोई समाधान बिना प्राप्त हो, एक के बाद एक करके जीवन में मुसीबतें आती चली जाएंगी, ऐसा होता चला जाएगा। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप उससे टूट जाएंगे। आपको मजबूत बनाया जाता है। थोड़ा सा, थोड़ा सा जैसे कुम्हार, कुम्हार को देखा है कभी मटका बनाते हुए? कुम्हार को मटका बनाते हुए अंदर हाथ दे देता है, मटका बना रहा है, उसके अंदर हाथ रखता है, बाहर से ऐसे धिप थप थापियां लगाता है उसके ऊपर जोर जोर से, कभी इधर ठोकता है कभी इधर ठोकता है। क्या करता है वो? उसकी गोल शेप देने के लिए ऐसा कर रहा है वो। वो, वो टेढ़ी मेढ़ी जो मिट्टी है ना, उसको, उसको शेप देने के लिए, एक बिल्कुल सुंदर शेप देने के लिए, गोल शेप में लाने के लिए, जो आज हमें मटका दिखता है, वो, वो बड़ा उल्टी सीधी मिट्टी होती है, कोई सीधी थोड़ी होती है। किसी मूर्तिकार को देखो, किसी पत्थर को गढ़ते हुए कोई रहम नहीं करता वो, नहीं नहीं मेरा पत्थर है, ऐसे कैसे, ऐसे कैसे चोट लगा दूं। हथौड़ी चलाता है तो चलाता ही चला जाता है, छेनी चलाता है तो चलाता ही चला जाता है, खूब ठोकता है, कभी इधर से कभी उधर से। और पत्थर कहे कि नहीं भाई साहब माफ करो, ये क्या मजाक बना रखा है, मैं तो यहाँ मजे लेने के लिए आया था, जब भगवान के द्वार के पास पड़ा है, भगवान के द्वार के पास ही पत्थ-, पत्थर पड़ा और कह रहा है देख मैं यहाँ से देख भगवान सामने मुझे दिख रहे हैं, मैं बड़े मजे, मजे में हूँ, काहे को मेरी जिंदगी मुसीबतें प-, मुसीबतें गले मोल ली। पत्थर ने ऐसा ही किया। एक पत्थर था रास्ते में पड़ा हुआ था, राइट, एक मूर्तिकार गुजर रहा था, उसने देखा पत्थर बड़ा अच्छा लगा उसको, कहा कि कुछ किया जाए। कुछ टाइम था उसके पास, कहीं जाना था, रास्ते में कहीं पड़ाव आया तो मूर्तिकार है, उसका दिल करा कि चलो कुछ ना कुछ हरकत की जाए, क्योंकि अकेला खा-, वे, वेला बैठने का उसे शौक नहीं है, तो अपना कुछ किया जाए। तो पत्थर पड़ा था, उसको उठाने लगा, तो कहीं ना कहीं वो पत्थर जो है आनाकानी करने लगा। उसके अंदर से एक मूर्तिकार है, पत्थरों की भाषा भी जानता है, पत्थरों के दिल से जो बात निकलती है वो भी जानता है कि पत्थर कहीं ना कहीं आनाकानी कर रहा है, वो उठाने की कोशिश करता है तो उठना नहीं चाह रहा, ऐसा उसे लगा। उसने कहा कि ठीक है, तुम्हारी मर्जी, पड़े रहो यहाँ पर, बड़े प्यार से पड़े रहो, तुम जैसे हो बड़े सुंदर हो, क्या दिक्कत है, पड़ा हुआ है।
वहीं पड़ा हुआ है। अच्छा, एक दूसरा पत्थर बगल में पड़ा हुआ था, इन्होंने उसके ऊपर भी, भी ऐसे ही इन्होंने कहा चलो दो हाथ लगा ही देते हैं, बैठे हैं, टाइम है तो दो हाथ लगा ही देते हैं। तो इन्होंने दूसरा पत्थर उठाया, वो बड़ी जल्दी राजी हो गया कि चलो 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 कुछ नया होगा, देखेंगे, कुटेंगे पिटेंगे, कुछ तो बनेंगे। राजी हो गया और मूर्तिकार ने अपनी कलाकारी चालू कर दी। कभी इधर ठोक, कभी उधर ठोक, कभी यहाँ मार, कभी वहां मार, कभी वहां पटक, कभी यहाँ पटक, यहाँ से पकड़, कभी वैसे पकड़, कभी सीधा लटका, कभी उल्टा लटका, कभी यहाँ मार, कभी यहाँ पानी गिरा, कभी वहां गिरा, कभी छैनी, कभी हथौड़ा, लगा लगू के इधर से उधर और उधर से उधर, कुछ अपनी तीन पांच करी। और शाम होते होते उस पत्थर ने एक सुंदर सी भगवान की प्रतिमा उसमें से उभार के खड़ी कर दी। मूर्तिकार है, उसकी अपनी कलाकारी है, दिखा के खड़ा कर दिया उसने। अब उसने कहा भाई मैं मूर्ति, मैं तो मैं करूंगा क्या, मूर्तिकार हूं, मैं करूंगा क्या भाई, मैं साथ थोड़े लेके जाऊंगा, उसको अपने काम से जाना था, भाई मैंने अपनी कलाकारी दिखा दी, अब बाकी इसकी किस्मत। उसने पत्थर को वहीं पे, उसको जो मूर्ति बनाई थी वहां पर वहीं पे स्थापित किया। पेड़ से दो फूल पड़े हुए थे, तोड़े, उस चरणों में अर्पित किए अपनी ही बनाई हुई मूर्ति के, और वहां से हाथ जोड़कर चल दिया। चल दिया। कुछ टाइम के लिए बाहर गया था, पहले लंबा टाइम बीत जाता था लोगों को विदेश जाते, कोई काम से गया होगा और वापस जब आया कुछ चार पांच महीने बीत चुके थे, उसी रास्ते से निकलता, सोचा देखता चलो भी पत्थर की क्या हालत है, मैं जहां पे यहाँ पे पत्थर रख के गया था, तो लिखा तो देखा तो वहां तो बड़ा सुंदर किसी ने मंदिर बनवा दिया था कि भगवान की मूर्ति प्रकट हुई है, ऐसा सोच के किसी ने बड़ा सुंदर मंदिर बनवा दिया था उसी, और देखा कि वही जो मूर्ति उसने बनाई थी वहां पर भगवान बड़े सुंदर विराजमान है, गले में बड़े सुंदर हार पहने हुए हैं और लोग नम-, नतमस्तक हैं, लाइनें लगी हुई हैं, माथा टेका जा रहा है। और, और, और जो पत्थर, जो पत्थर टूट, टूटने को राजी नहीं था, जो पत्थर टूटने को राजी नहीं था, लोग नारियल लेकर आ रहे हैं, उसके ऊपर फटाक से नारियल मारते हैं, नारियल फोड़ के उसके भगवान के आगे अर्पित करते हैं। फर्क समझ में आया? जो पत्थर टूटने को राजी नहीं था, फाइनली उसके ऊपर नारियल तोड़े जा रहे हैं, और जो टूटने को राजी हो गया वो परमात्मा हो गया, वो भगवान हो गया। उसमें उस अनघड़ पत्थर में से एक सुंदर मूर्ति तब्दील हो गई। हमारी इस अनघड़ पत्थर में से भी परमात्मा की सुंदर मूर्ति को निकालने वाला मूर्तिकार मौजूद है, सतगुरु के रूप में बैठा हुआ है। वो यही चाहता है कि हमारी इस मूर्ति में से, इस अनघड़ पत्थर में से एक सुंदर मूर्ति परमात्मा की देवतुल्य ना निकाल के दिखा दे। उसकी भी कलाकारी किस काम की? वो तो चाहता है कि ऐसा हो जाए, वो चाहता है। अब कौन-कौन अपने आप को अलाउ करता है, कौन कौन अलाउ करता है अपने आप को कि भाई मैं तैयार हूं, मेरे साथ जो भी घटित हो, मैं अपने जीवन में, मैं अपने मूर्तिकार के आगे अपने आप को समर्पित करता हूं और मैं तैयार हूं पूरी तरह से, जो मुझसे निकालना है, जो मुझे बनाना है बना दे। मैं तो अनगढ़ पत्थर हूं, मैं तो मेरी हर चोट खाने को तैयार हूं। अब ये उसकी अपनी काबिलियत है, ये याद रखना। ये जो मैं बता रहा हूं ये उसी चीज का रिप्रेजेंटेशन है। ऐसा भी हो सकता है कि जीवन की मुश्किल घड़ियों से गुजरते हुए आपका खुद पर से विश्वास खत्म हो जाए। हो सकता है, होता है लोगों का, रोज हमारे से बात होती है, अनेक लोग विश्वास टूटते हुए देखते हैं, अरे अब तो मेरा भगवान में विश्वास है, अरे कोई भगवान नहीं है, ऐसे करके लोग बड़ी बुरी तरह से भगवान को गलियाते हुए देखे जाते हैं। अरे क्या फर्क पड़ता है ऐसे, क्या होता है। हमारे यूट्यूब के किसी वीडियो के नीचे मैं भगवान के ऊपर कोई फेथ की बात करता हूँ ना, तो नीचे कमेंट दिख पता लगता है लोग कैसे गालियां दे रहे होते हैं, अरे कुछ नहीं होता भगवान, ऐसी ऐसी बातें सुनने में आती हैं। मेरे जीवन में भगवान अगर मौजूद था तो मेरी माँ माँ को यहाँ से संसार से क्यों उठा लिया, हमारा कारोबार क्यों बंद करवा दिया, अगर भगवान मौजूद था तो। भगवान तो अपनी हरकतें करेगा करेगा, आपको क्या बनना है जरा आप पर डिपेंड करता है। आपको कई बार ऐसा भी लगने लगता है कि मेरा जीवन व्यर्थ है और मैं कुछ नहीं कर सकता, जीवन में सफलता के दरवाजे हर तरफ से बंद होने भी दिखाई लगते हैं, ऐसा लगता है, ऐसा टाइम आपके जीवन में आ सकता है। उस अनगढ़ पत्थर को भी जब गढ़ा जा रहा था, जब उसकी कुटाई पिटाई चल रही थी, हो सकता है कई बार उसने लाया क्या शिट यार, क्या यार, क्या पंगा ले लिया फालतू में, इस पत्थर को देख कैसे मजे लेके पड़ा हुआ है, कैसे पड़ा हुआ है, मैं ही बिना बात पे कुटे पिटे जा रहा हूँ, कभी यहाँ मारता है, कभी वहां मारता है, कभी ऐसे मारता है, कभी वैसे मारता है, क्या क्या पंगा ले लिया, क्या पंगा ले लिया, अरे इससे तो वो बेटर है यार, वो पड़ा है आराम से। होता है कि नहीं होता? बहुत बार मन में आता होगा, इससे तो वो लोग हैं बड़े मस्त मजे ले रहे हैं, देख कैसे रोज खा रहे हैं, पी रहे हैं, ऐश कर रहे हैं, वो फालतू में यहाँ पर। कबीर साहब जी लिखते हैं, सुखिया सब संसार है खावे और सोए, सुखिया सब संसार है खावे और सोए, कहते दुखिया दास कबीर है जागे और रोए। मैं मैं दुखी हूं, ये कबीर साहब जी फरमा रहे हैं, दुखिया दास कबीर है जागे और रोए, मैं जागता भी हूं परमात्मा की याद में रोता भी हूं। ये कबीर साहब जो खुद परब्रह्म परमात्मा का रूप है, संत रूप में आए हुए हैं भगवान, ये समझ लें। और ये कबीर साहब फिर लास्ट में याद रखना, ये वही कबीर साहब है जो लास्ट में कहता है, जिस मरने से जग डरे मेरे मन आनंद, कब मरी हो कब पाई हो पूर्ण परमानंद। एक जगह यही कबीर साहब कहते हैं, पाछे लागो कबीर मन निर्मल भया जैसे गंगा नीर, कबीर मन निर्मल भया जैसे गंगा नीर, पाछे लागा हर फिरे कहत कबीर कबीर। कबीर साहब जरा अपॉइंटमेंट दे दो, थोड़ा बातचीत कर लो, दो मिनट के लिए बतिया लो। कबीर साहब कहते टाइम नहीं है।
टाइम नहीं है। आप कौन जी, आप कहाँ से आ गए? कबीर साहब के पास टाइम नहीं है भगवान से मिलने का। पाछे लागो हर फिरे कहत कबीर कबीर। लेकिन यही कबीर साहब कभी क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? सुखिया सब संसार है, खावे और सोए। खाते हैं पीते हैं लोग, सोते हैं मस्त कर। और कहते हैं मैं दुखिया दास कबीर है, जागे और रोए। मैं बैठता हूं और परमात्मा को रात रात भर याद करता हूं। तो ये बड़ी बड़ी लगती बड़ी अजीब सी बात है, बड़ी अजीब सी बात लगेगी भाई ये क्या है, वो खेल तो ऐसे ही है परमात्मा का, जरा समझ लें, क्योंकि चूक जाते हैं लोग। बार बार ये बताया जाता है, और ये बॉलीवुड ने तो बिल्कुल सत्यानाश कर रखा है चीजों का। ऐसी इमेज बना दी जाती है कि बस भगवान के रास्ते पर चलोगे तो सब एकदम सब ठीक ठाक हो जाएगा। एकदम से नहीं ठीक होता, फाइनली ठीक होगा लेकिन एकदम से नहीं। तो बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन याद रखना, ये अनघड़ पत्थर तभी इसी के अंदर से कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे, अगर कुछ बनना चाहता है, मिटा दे अपने। आज संसार में जितने लोगों के भी चेहरे चमकते हैं ना, संसार में जो भी आपको फेमस दिखाई पड़ते हैं, आपको लगता है यार क्या बात है यार, बंदा देख, ओए होए क्या शान है, क्या बात है, क्या पावर्स हैं, क्या रुतबा है। पता नहीं किसी भी चीज में आप किसी से ईर्ष्या कर सकते हो, क्या भक्ति है, ऐसा भी कह सकते हो। पता नहीं किसी के बारे में आप क्या सोचते होगे, लेकिन जिन कठिनाइयों से वो गुजरा है, वो लोग गुजरे हैं, अलग-अलग लोगों की बात कर रहा हूं, कितनी तकलीफों से निकल निकल कर उन्होंने वो, वो, वो अन-, आज प्रकाश का रूप देखा है। तो जरा याद करें ना, भूल मत जाना इस बात को, कोई मजाक नहीं हो रहा है। इन सब ने वो तकलीफें झेली हैं, देखी हैं, तब जाके आज जो आज मुस्कुरा रहा है उसे किसी दर्द ने पाला होगा, जो आज चल रहा है उसके पांव में छाला होगा, जरूर होगा। तो ये मत समझ लेना कि कोई ऐसे ही राजी होकर संसार में बड़ा नाम रोशन करके बैठे हैं। ये तो किस्मत ही ऐसी लेकर आए थे, जिसे आप किस्मत कहते हो उसको लोग, बाकी लोग मेहनत कहते हैं, हम अपनी भाषा में उसी को ही मेहनत कहते हैं। तो याद रखें, कोई गलत फहमी में मत पड़े। तो ये उसी स्टेजेस से निकलने का एक रास्ता बता रहा हूं कि कैसा हो सकता है कि आपके जीवन में खुद पर से भरोसा खत्म हो जाए, एक ऐसा टाइम भी आया हो। लेकिन ये याद रखें, परमात्मा साथ हैं, आपको गिरने भी नहीं देते, आपको गिरने भी नहीं देते और दुख की घड़ियों में हारने भी नहीं देते। कहीं ना कहीं आप हताश होते हो, फिर कहीं ना कहीं से प्रकाश की कोई किरण, कोई ना कोई प्रकाश का कोई रास्ता, कोई ना कोई ऐसा इंडिकेशन कि भगवान साथ है।
चल चल अकेला, चल अकेला, चल अकेला, तेरा मेला पीछे छूटा, राही चल अकेला। कहीं ना कहीं वो हिम्मत आपको ले चलती है। तो जब आपके जीवन से सभी दिखों से आपकी उम्मीद खत्म हो जाएगी और आपकी सहायता करने वाला कोई नहीं होगा, तब आपको शुरू होगा परमात्मा की शक्ति का एहसास कि वो साथ है, वो साथ है। ये वो क्षण होगा जब आप अपने अंदर खोज करना शुरू करोगे, जब आप अपने अंदर उतरना शुरू करते हो कि आखिर जीवन में इतना दुख क्यों है। भगवान बुद्ध की खोज भी यहीं से शुरू हुई थी ना, भगवान बुद्ध की खोज यहीं से शुरू हुई थी, जीवन में इतना दुख क्यों है। उनके पिता ने भरपूर कोशिश करी कि इसका जीवन, इसका दुख से एनकाउंटर हो ही ना, इसका दुख से एनकाउंटर हो ही ना, दुख इसके सामने कभी आए ही ना, ना कोई बीमार हो, ना कोई मृत व्यक्ति हो, ना कोई बूढ़ा हो, किसी भी तरीके से दुख का लेश मात्र भी ना हो। गौतम राजत कुदरत अपना काम करते छोड़ती थोड़ी है, तो लेश मात्र भी ना हो, लेकिन परमात्मा ने फिर खेल किया, लास्ट में कहीं ना कोई तरीके से सामने आ गया, बीमार आ गया। बीमार आ गया तो पूछा कि बीमार क्यों है, ये क्या होता है, ये ऐसा क्यों चल रहा है, बीमार क्यों हो गया है, ये, ये खांस क्यों रहा है? भगवान ऐसे बीमार सब होते हैं। अच्छा मैं भी होऊँगा क्या? आप भी हो सकते हैं, शरीर तो सबका है। अच्छा ये बूढ़ा कैसे हो गया? सवाल पैदा होता है, बूढ़ा कैसे हो गया? भगवान सब बीमार होते हैं, सब ऐसे ही बूढ़े होते हैं, क्या मैं भी होऊँगा? हाँ मैं भी होऊँगा, आप भी होंगे, आपको ये अलग थोड़ी है, रूल तो रूल है सबके लिए। अच्छा ये क्या हो गया, ये चार आदमी एक बंदे को उठाकर ले जा रहे हैं, ऐसा क्या हो गया? भगवान ये मर गया। अच्छा तो मैं भी मर जाऊँगा। बस हमारे सामने से कितनी लाशें गुजरती हैं, देखी है ना 2021 में हम सबने कितना बुरा हाल देखा है, कितनी लाशें अपने अड़ोस पड़ोस से पता नहीं किसकी उठी हैं। क्या हमारे अंदर जाग आई? बस एक मृत व्यक्ति को देखा और गौतम बुद्ध जाग गए, ऐसा जागे, ऐसा जागे, फिर मुड़ के नहीं देखा, मेरी भी मृत्यु होगी। दूसरे की मृत्यु को अपनी मृत्यु बना लिया। हमारे अपने घर में मृत्यु हो जाती है, हम उसकी भी मृत्यु से कहाँ सीखते हैं, कहाँ सीखते हैं हम? हमें तभी भी लगता है भाई किसी के साथ कुछ मर्जी होता रहो, मैं तो रहूँगा, मैं तो रहूँगा। इस गलतफहमी से बाहर आ जाएँ, जितनी जल्दी जाग जाएँ उतना अच्छा। मैं तो रहूँगा जैसा कोई सिस्टम नहीं है, मैं तो जाना तो सबको है ही है, मुझे भी जाना है। और मृत्यु, दो बातों को भूल मत जो चाहे कल्याण, नारायण एक मौत को दूजे श्री भगवान। जिसको मौत याद है उसको भगवान भी याद है, जिसको मौत याद है। शुक्र मनाना कि आपके जिंदगी में, कुछ दिन में वीडियो डाल रहा था तो किसी कमेंट आया हुआ था, तो क्या सर आप हर दूसरे दिन मौत के लक्षण, मौत के ऊपर वीडियो डाल देते हो, क्या है? आपकी मर्जी, जीवन पर वीडियो डालता रहूँ।
उस पर भी डाल देते हैं, राजी सबको रखना पड़ता है। लेकिन लेकिन उसकी याद दिलाए बगैर तुम्हें परमात्मा की याद नहीं दिलवाई जा सकती। मैं आया तो केवल एक ही पर्पज के लिए हूं, केवल इसी पर्पज के लिए कि लोगों को जगाकर परमात्मा के साथ जोड़कर उनके धाम वापिस भेजा जा सके। लेकिन क्या करें, तो उनकी भाषा बोलनी पड़ती है। ऐसा करो विश पूरी हो जाएगी, बड़ा अच्छा लगता है लोगों को, हाँ हाँ हाँ, okay good, I have to listen to this person, ये विश पूरी कर दो, फलाना कर दो, ऐसा करने से ये मिल जाएगा, वो मिल जाएगा। कुछ क्या मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा? एक दिन सबके ऊपर कांटा लग जाना है, मौत ने आके सबके ऊपर कौन से विश और कैसे विश, कैसे विश, सबके ऊपर कांटा लग जाना है। तो याद रखें, ठीक है, भाषा दुनिया की बोलनी पड़ती है, जैसे देश वैसा भेष। इनको उनकी भाषा ना बोलो तो कभी सुने ही नहीं हमारी बात को, वो सुनने आए ही ना। अब आए तो हैं कम से कम कि हाँ चलो किसी बहाने से सही, चलो गुरुजी कोई रास्ता पता लग जाएगा, कोई ना कोई रास्ता बता देंगे संजीव जी, ठीक है, कोई ना कोई रास्ता ठीक है। तो रास्ते भी बताने पड़ते हैं। याद रखना, लोग आपकी बात सीधे नहीं सुनेंगे, लोग पहले अपनी समस्याओं का समाधान मांगेंगे, फिर आपकी बात सुनी जाएगी। तो ये, ये दुख, दुखों से आपकी उम्मीद खत्म करना, आपको स्ट्रांग बनाना, जब आपका भरोसा टूटे फिर आप अपने अंदर खोज शुरू करते हैं। दिल ही खोज, दिले दिल खोजो। जब आप पहली बार दिल के अंदर उतरना शुरू करते हैं तब आपको फील होता है कि ताकत तो मेरे भीतर मौजूद है। ये याद रखना, मैं आपको भगवान पे भरोसे की बजाय अपनी आत्मा पे भरोसा दिलवाने की ज्यादा प्रयास कर रहा हूं। भगवान का भरोसा बाद में, जिसे खुद पर भरोसा नहीं, खुद के अंदर ही तो खुदा छुपा है, अपने अंदर ही तो परमात्मा छुपा है, ठीक है। जब जिसे खुद पर भरोसा नहीं उसे भगवान पर भरोसा कहां से आ जाएगा? इसलिए पहला भरोसा अपने आप पर, अपनी आत्मा पर। तो ये खोज कहाँ जा रही है, जो मैं स्टेप्स आपको बता रहा हूं, ये खोज आपको जा रही है अपने भीतर लाने के लिए, अपने आप को मजबूत, ताकतवर, पावरफुल बनाने के लिए। फिर पता चलता है कि मैं हूं ही नहीं, परमात्मा है। अभी आएंगे उस स्टेज तक। इसके बाद क्या होता है, नेक्स्ट स्टेज देखो, जीवन का महत्वपूर्ण क्षण होगा जब आपको स्वयं का ज्ञान होना प्रारंभ हो जाएगा। जब आपको लगेगा, आप अपना विश्लेषण करेंगे, आखिर मैं ऐसा क्यों हूं, मेरा जीवन ऐसा क्यों है। आप देख पाएंगे कि मेरे जीवन में विफलता के कारण क्या थे, क्या गलतियां करी मैंने। आप ये भी सोच पाएंगे कि सफलता प्राप्त करने के लिए मुझे आगे क्या करना होगा, ये सोच पाएंगे। हर इंसान ऐसा सोचेगा। और अगर आपके जीवन में एक क्षण नहीं आया तो अभी भी आप निरे मूर्ख हैं। ये बात समझ लेना अच्छे से। इसका मतलब क्या है कि आप यहां पर आए हैं कि मेरे जीवन में विफलता का कारण क्या था, और ये भी सोच पाएंगे कि सफलता के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा। तो अपने ऊपर खोज कर पाना बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। इसके बाद अब होगा जीवन में बदलाव। जब आप अपनी खोज करेंगे तो आ, एक बार आप अपनी खोज करेंगे तो आपके चरित्र में बदलाव चालू हो जाएगा, अपने भीतर बदलाव चालू हो जाएगा। मैंने क्या गलती करी? You will contemplate on this again and again and and then you will come to know कि आपको समझ में आएगा कि what the mistake did you did you perform, why, क्यों गलती हुई, क्या गलती हुई। फिर आप जब अपने ऊपर कंटेम्पलेशन करोगे, विचार करोगे, सोचोगे, फिर आपको रास्ता मिलना शुरू होगा। फिर आप खोजोगे कि मेरी इस दुख, इस दुखों के पीछे भी परमात्मा की कृपा शामिल है। सुख आते हैं, दुख आते हैं, इन आते जाते सुख दुख में हम मस्त रहते हैं, लेकिन वहां तक जाने से पहले बहुत कुछ झेलना पड़ता है। तो मान लेना, मान लेना बड़े प्यार से घटित होगा, ये एकदम से नहीं होता, टाइम लगता है। शुक्र मनाना कि हमारे जीवन में ऐसा कुछ घटित हो रहा है, परमात्मा ने हमें चुना है ट्रांसफॉर्म करने के लिए। हम वो गधे के गधे नहीं रह जाएंगे, हम वो पत्थर नहीं रह जाएंगे कि जिस पर लोग नारियल फोड़ के अंदर जाएं और किसी और भगवान की मूर्ति के आगे मत्था टेकें। यही वो मूर्ति है आपके भीतर। आप अपने आप को आईने में देखकर बोलो, यही वो मूर्ति है जिसके अंदर से एक दिन परमात्मा का सुंदर सुंदर मुखड़ा दिखाई पड़ेगा। एक दिन आईने में देखोगे और देखने तो अपने चेहरा चले थे और दिखेगा वहां पर बैठे हुए भगवान नजर आएंगे। फिर समझ में आएगा कि कुछ कुछ बड़ा ही किया है परमात्मा ने। और याद करना, उसी दिन की खोज हो रही है। अपनी ना की तलाश बड़ी चूक ये हुई, बरसों की ये खराब खुदा तलाश में हमने। अपनी ना की तलाश बड़ी बड़ी चूक ये हुई, अपनी तलाश नहीं करी, अपने बारे में नहीं खोजा, भगवान को खोजते रहे। कोई और भगवान कोई बैठा होगा, कोई चार हाथ पैर वाला एक दिन आके कहेगा, बोल वस्त, तेरी सारी समस्याओं का मैंने हल कर दिया, जा खुश हो जा। <laughs> हमें तो ना मिला ऐसा कोई कहने वाला। हमें ऐसा कहने वाला जरूर मिला है जिसने कहा कि सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज, तू सारी मुसीबतें छोड़कर एक बार शरण में आ जा। अहम त्वा सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच, मैं तुझे सब पापों से मुक्त कर दूंगा, इसमें तनिक भी संशय मत कर और बेधड़क चला मेरी तरफ। ऐसे कहने वाला मिला है, ऐसे कहने वाला सबको मिला है, सबको मिला है। वो वो श्री कृष्ण जो बैठे हैं, भगवान परमात्मा किसी भी रूप में आपको अपनी बात कह रहे हैं, जरा सर्वधर्मान परित्यज्य, एक बार आ जरा शरण में आ, फिर बात करते हैं। लेकिन शरणागति का मार्ग भी कोई ये मत समझ ले कि बस मजे लेने का मार्ग है। तो आपको क्या है, धीमे धीमे आपके चरित्र में बदलाव चालू होगा। याद रखना, चरित्र में, चरित्र में बदलाव चालू होगा। शरणागति में भी परमात्मा आपको बदल के रख देंगे। बस बदलने के लिए तैयार नहीं है हम। दिक्कत क्या है, हम बदलने का विरोध कर रहे हैं सारे।
मुझे ना करना पड़े कुछ। अभी भी कितने लोग मेरे से मैं, मैं काउंसलिंग करता हूँ, पता है लोग क्या करते सीधे तरह जी अच्छा अब आपको ये गायत्री मंत्र करना पड़ेगा, आपको इन चक्रों पे काम करना पड़ेगा, आपका ये ये चक्र गड़बड़ है, ऐसा ऐसा है, आपके ओरा में ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है। नॉर्मली मेरा बताने का ढंग ये होता है, ये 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 मंत्र करो, ऐसा करो, ये वाले साधन करो, ये वाला दान करो, ये वाला पुण्य करो, ये वाले साधन करो, ये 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 चीजें, ये वाले अफर्मेशन सुनो और ठीक हो जाओगे। इतना कुछ करना पड़ेगा? सीधा अगला सवाल ये होता है लोगों का, इतना कुछ करना पड़ेगा? नहीं, अच्छा फिर क्या चाहते हो? जी आप ही कुछ कर दो, जी आप ही अपना हाथ मेरे सर पे रख दो। अच्छा मेरा हाथ सर पे रखने से काम बनता होता, मैं तो सारे जहान के ऊपर रख दूं, अगर मेरे हाथ रखने से बनता होता। <laughs> मेरे, मेरे अपने काम बनते हैं, अगर मेरे काम बनते तो मैं अपने ऊपर रख लेता, मेरे तो आज तक बने नहीं, तुम्हारे कहां से बन जाएंगे? हमारे ना बनते आज तक काम, तुम्हें क्या समझ रखा है? क्योंकि हम भी उसी स्टेज से गुजर रहे हैं, थोड़ा आगे यार थोड़ा पीछे, बस इतनी सी बात है, उसमें क्या है, उसमें क्या है। तो कोई दुनिया, कोई, कोई, कोई कुछ भी बुलाए, मुझे पता है मैं क्या हूं। तो सबसे बड़ी बात ये कि अपने अंदर बदलाव आ रहा है, किसी और पर भरोसा हो कि ना हो, इस पर भरोसा पैदा होता है। दिल ही खोज, दिले दिल खोजो। अब समझ में कुछ आ रही है बात। तो हर परिस्थिति से लड़ने के लिए परमात्मा आपको तैयार करेगा। किसी गलतफहमी में ना रह जाइए कि परमात्मा आपके जीवन को बिल्कुल इजी बना देगा। इजी कभी नहीं बनाएगा वो, बिल्कुल भी इजी नहीं बनाएगा, टफ होगा, टफ होगा, लेकिन आपको निखारता चला जाएगा, निखारता चला जाएगा। हर पल हर क्षण आपके अंदर सुधार आता चला जाएगा। फिर इसके बाद, इसके बाद जीवन में हार जीत का अनुभव समाप्त हो जाएगा। एक ऐसी स्टेज आती है चरित्र के बदलाव के बाद अपने जीवन में हार जीत का अनुभव नहीं होगा। अब ये पता चलता है कि हार क्या और जीत क्या, क्योंकि हारने भी वास्तव में आप जीत रहे होते हो। हार का मतलब वो हार नहीं है, वो हार का मतलब वो, वो हार नहीं है कि हार का मतलब जीवन खत्म हो रहा है, अब वो हार नहीं है। अब हार होती है, अब हार होती है तो गले में हार भी पड़ते हैं, उसको दोनों बराबर दिखाई देते हैं, कहते हैं तो एक ही चीज है ये। तो ना वो जीत का महत्व रहा, ना, ना हार का महत्व रहा, ना लाभ का महत्व रहा, ना हानि का, ना जन्म का, ना मृत्यु का। धीरे धीरे आपको इस अवस्था में लाता है परमात्मा। श्री कृष्ण गीता में क्या फरमाते हैं? सुख दुखे समय कृत्वा, सुख और दुख को समय कृत्वा, लाभा लाभो जया जयो, लाभ हानि, लाभ अलाभ और जया जयो, जय और पराजय, सबको एक कर। ततो युद्धाय युज्यस्व नैवम पापम वापस्यसि। हे अर्जुन, तो इनको बराबरी पर जान, जैसा लाभ वैसी हानि, दोनों के लिए मैं जिम्मेवार हूं। मतलब भगवान कह रहे हैं कि मैं जिम्मेवार हूं, लाभ होगा हानि होगी जो होगा चिंता मत कर, मैं बैठा हूं ना, हारेगा या जीत होगी। और अर्जुन का भरोसा भी छोटा नहीं था, मजाक नहीं है। जब भगवान सामने आपके आपके कहें कि देख एक तरफ मेरी नारायणी सेना है।
एक तरफ मेरी नारायणी सेना है, और थोड़ी नारायणी सेना नहीं थी, विश्व भर में प्रसिद्ध सेना थी भगवान कृष्ण की नारायणी सेना। कहते हैं एक तरफ मैं हूं निहत्था, बताओ क्या चाहिए। परीक्षा लेते हुए गजब करते हैं, कोई ये मत समझ ले। कहते एक तरफ मैं हूं निहत्था, और वो दुर्योधन खड़ा हुआ सोच रहा है। दुर्योधन कहता है यार अरे किसी तरीके से इस, इस गधे ने अगर गड़बड़ कर दी ना कुछ भी, इसने अगर, अगर इसने सेना मांग लिया सारा मामला बिगड़ जाएगा। तो वो बार बार अपनी उतावलापन दिखा रहे, अरे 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 मतलब वो उतावलापन दिखा रहा है अर्जुन वो। लेकिन अर्जुन तो फिर अर्जुन है, तभी तो अर्जुन है वो, तभी अर्जुन है वो। अर्जुन क्या कहता है, प्रभु मुझे आपके न, मैं नारायणी सेना से सहायता मांगने नहीं आया, मैं आपसे सहायता मांगने आया हूं। आप मेरे हैं, आप मेरे हैं, मुझे इतना ही काफी है कि आप मेरे हैं, आप मेरी ओर हो जाएं। गुरु नानक साहब जी फरमाते हैं, जे तू मेरे वल है ता क्या मोह छंदा। अगर तू मेरी तरफ है हे परमात्मा, फिर मैं किसकी परवाह करूं। ये तू मेरे वल है, अगर तू मेरी तरफ है, I don't care about anybody at all. तू मेरी तरफ है ना, बस इतना काफी है। ये तू मेरे वल है ता क्या मोह छंदा, बस तू मेरी तरफ रहना, कोई और रहे अथवा ना रहे, I don't care. क्या हस्तियां हैं देखो बस। और अर्जुन ने भी भरोसा किया। अर्जुन ने कहा प्रभु मुझे आप चाहिए, नियत थे या जैसे मर्जी, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं नारायणी सेना को नहीं मांगने आया था, मैं आपको ही मांगने आया था। दुर्योधन मन ही मन खुश हो रहा, हा हा वाह क्या मजा आ गया, तो इसने मेरी तो दिल की बात पूरी कर दी, क्योंकि इसने वही मांग लिया जो मैं चाहता था। कहते प्रभु मैं, मैं तो बस नारायणी सेना से ही संतोष कर लूंगा, अब आप तो मुझे मिल नहीं सकते। मिल भी कहाँ सकते हैं, तेरे जैसे गधे को कहाँ समझ में आएगा परमात्मा क्या होते हैं। उन्हीं के कुल में जन्मा है, रिश्तेदारी थी, कौरवों की भी तो रिश्तेदारी थी ना, कौरवों पांडवों की दोनों की रिश्तेदारी थी श्री कृष्ण जी से, बुआ ऐसे कुछ लगते थे। तो बात समझने की क्या है, बात ओवरऑल क्या है, रिश्तेदारी तो थी, उसी के युग में श्री कृष्ण जन्मे हैं, उनके सामने भगवान का अवतार हुआ है, लेकिन अकल कहाँ, जिसको समझ नहीं उसको सामने बैठे भगवान कहाँ दिखाई दे रहे हैं। और इसी दुर्योधन ने बाद में इन्हीं भगवान श्री कृष्ण को बंदी बनाने की चेष्टा करी, बंदी बनाने की चेष्टा करी, पकड़ लूंगा इनको, जाओ द्वारपालों को आदेश दे रहा है, पकड़ के खड़े हो। कहते मुझे बांधने चला है, मुझे सारा ब्रह्मांड मेरे इशारे मात्र से यूं चुटकी बजाऊं ना सारा ब्रह्मांड हेरफेर हो जाए, मुझे बांधने चला है। और वो उस अंधे की आंखों पे बस वो कह दे अंधे का पुत्र अंधा, तो ज्ञान रूप, ज्ञान रूप में तो अंधा ही है ना, वो अज्ञानी है जो परमात्मा को पहचान नहीं पा रहा है। हम पहचान पा रहे हैं, जरा देखना, हम भी दुर्योधन तो नहीं हो गए कहीं, पहचान रहे हैं परमात्मा को अपने साथ में। पहचानने की आदत डालिए, मौजूद हैं वो।
मौजूद हैं, अपनी ही आत्मा के रूप में श्री कृष्ण बैठे हैं। अपने अंदर खोज के देखो तो आपके अंदर जब समझे, क्या आपके जीवन में हार जीत, लाभ हानि, जीवन मरण, सुख दुख एक जैसे होने लगे हैं? अगर पूरे नहीं भी हो गए तो भी होने लगे हैं, तो समझ लेना कि हम बिल्कुल सही रास्ते पर जा रहे हैं, we are on the right track. ठीक है, तो अपने आप अब समझ, अब किसी चीज का घमंड नहीं होगा, पता है कि देने वाला कोई और है, देने वाला कोई और है, तो अहंकार नहीं करेगा वो। एक, एक भक्त के अंदर सबसे बड़ी बात क्या होती है, वो समर्पित रहता है, वो समर्पित रहता है क्या देने वाला कोई और बैठा है। तो जब ये बात समझ में आ जाती है तो फिर अब ये भक्त हुआ, अब ये परमात्मा को पहचान गया, अब इसके जीवन में वो चमत्कार घटित होना है जब कहते हैं कि मेरे रोम रोम में परमात्मा बस जाएगा। अब ये उस, उस लेवल पर बात पहुंच गई है। तो फिर क्या होता है, जब आप ये महसूस करेंगे कि अब आप ईश्वर के नजदीक हैं और दुनिया की आपको कोई जरूरत नहीं है, उस क्षण आपके जीवन में कुछ ऐसा होगा जो मोस्ट डिफिकल्ट होगा, कुछ ऐसा भी होगा जो इसके बाद भी डिफिकल्ट होगा, जिसको बोलते हैं अग्नि परीक्षा। ये अग्नि परीक्षा आपकी आस्था की परीक्षा होती है। परमात्मा फिर एक बार टेस्ट करके देखते हैं, पक्का है भक्त, पक्का है, जुड़ा हुआ है, और आप उसमें भी समर्पित हो जाते हैं। आप कहते हैं प्रभु आपकी कृपा से ही मेरा विश्वास पक्का होगा। गुरु नानक साहब जी फरमाते हैं, डोलन ते राखो प्रभु नानक देकर हथ। प्रभु मुझे डामाडोल होने से आप बचाना, मैं नहीं रह सकता। ठीक है, दंडोत वंदना अनेक बार सर्व कला समर्थ, हे प्रभु मैं आपके आगे बारंबार दंडवत प्रणाम करता हूं। फिर कहा डोलन दे राखो प्रभु नानक देकर हथ, अपना हाथ रख के मुझे डामाडोल होने से बचाना, क्योंकि मैं डामाडोल हो सकता हूं। हमें विनती करने का रास्ता बता रहे हैं, तरीका बता रहे हैं कि कैसे परमात्मा के आगे प्रार्थना करनी चाहिए कि प्रभु मुझे डामाडोल होने से बचाना। क्या आप भी करते हैं प्रार्थना? राइट, समझ में आता है? तो इस तरह से प्रार्थना करें, जाने जाने कि वो मेरे अंग संग हैं, परमात्मा मेरे अंग संग हैं। जब आप ऐसा फील करना शुरू करते हैं फिर उसकी कृपा का एहसास होता है, फिर ये अवस्था आती है और उसके बाद एक बार ये परीक्षा आपकी उत्तीर्ण होती है। इस अवस्था में या तो आप बहुत परेशान हो जाएंगे, दुखी हो जाएंगे, या तो परमात्मा को भूल जाएंगे, मोह माया की पट्टी बंध जाएगी, तो आप संसार को चुन लेंगे। यहाँ पर आकर भी लोग भटक जाते हैं, आखिरी मुकाम पर आकर भी लोग भटक जाते हैं। और या फिर इस परीक्षा में आप पास हो गए, पास हो गए तो फिर आप किसी, आपका भरोसा अगर कायम है तो वो दिन दूर नहीं जिस दिन फिर प्रकाश ही प्रकाश होगा, जिस दिन नूर ही नूर होगा, जिस दिन जहां नजर उठाओगे वहां परमात्मा का नूर ही नजर आता है। जिस दिन एक ऐसा समय आता है जहां दिल के हर कोने के अंदर, हर रोम रोम के अंदर परमात्मा ही दिखता है, फिर उसके सिवा कुछ दिखता ही नहीं। वो अवस्था भी आती है और वो आएगी, that is bound to exist, वो होगा, डेफिनेट होगा, वो समय आएगा, वो अवस्था आएगी जिस दिन कण कण के अंदर उसी का नूर व्याप्त होकर दिखाई देगा। फिर यहां देखोगे या वहां देखोगे या वहां देखोगे, फिर नदी नाले पेड़ आकाश पाताल जहां नजर आओगे उस सब के अंदर उसी परमात्मा का नूर दिखाई पड़ेगा। ये अवस्था भी आती है, बड़ी कृपा होती है जब वो अवस्था घटित होती है। लेकिन इन परिस्थितियों से गुजरने के बाद कोई ये मत समझ ले कि कोई शॉर्टकट रास्ता है वहां पर, पता नहीं इनकी तो किस्मत ही अच्छी है। किस्मत अच्छी नहीं है, इसने हार्डवर्क किया है, इसने मेहनत की है। तो इसके लिए ही हमें तैयार किया जा रहा है। हम अपनी, अपने उस भरोसे को कायम रखें और उस परमात्मा के ऊपर कहें कि बस तू हर जगह, तू मेरा राखा सबनी थाई। इसीलिए तो सनातन धर्म में सबकी पूजा करने का प्रावधान रखा। हमने नदियों की भी पूजा करी, हाँ या ना? देखो गंगा माँ को नदी के रूप में पूजते हैं, हमने पेड़ पौधों की पूजा करी है, राइट, पीपल की पूजा करी है, हमने मूर्तियों की पूजा करी, पत्थरों की पूजा करी, मिट्टी से बनी या पत्थरों से बनी या लकड़ी से बनी मूर्तियों की पूजा करी ना। ये प्रोविजन रखा है, इसका मतलब है पृथ्वी, जल, अग्नि, गगन, वायु, आकाश, हर जगह हमने परमात्मा को जाना कि सब में मौजूद है। हमें पक्षियों की पूजा करी, गरुड़ जी की, हमने पशुओं की पूजा करी, राइट, अलग अलग रूपों में, भगवान वराह रूप में आए, मछली के रूप में आए, पता नहीं किस किस रूप में हमने पूजा करी। सबके मंदिर हैं। सोच के देखिए, इस सनातन धर्म की महानता है ये। इस सनातन धर्म ने एक एक रूप में परमात्मा को प्रकट करके दिखाया कि सबके भीतर मौजूद है वो। कितनी बड़ी बात है। लोग कहते हैं बुत परस्ती, अरे कुर्बान ऐसी बुत परस्ती के ऊपर अगर आपको समझ में आ जाए तो आप झुक सको, वरना आप तो इंसान को इंसान ना समझो। लोग इंसान को, हम पत्थरों को भी इंसान समझ सकते हैं, परमात्मा समझ सकते हैं, लोग इंसान को भी इंसान नहीं समझते। बात सिर्फ समझनी है कि किस तरीके से हमारे, हमारी परंपराएं स्थापित की गई हैं। तो बड़े कमाल की चीज है। फिर वो अवस्था आनी चाहिए जब कण कण में परमात्मा का नूर दिखाई पड़े। फिर मुंह फेर जिधर देखूं मुझे तू ही नजर आए, फिर मुझे तू ही नजर आए। जहां जहां नजर जाती हैं वहां वहां बस एक ही रू नूर नजर आता है। जहां देखता हूं वही प्रकाश नजर आता है। अपने दिल में देखता हूं या सामने वाले के दिल में देखता हूं, फिर एक ही कण कण के अंदर वही बैठा हुआ है। फिर अब कबीर साहब की जो बात आती है, अब समझ में आती है कि कबीर मन निर्मल भया, कबीर मन निर्मल भया, जैसे गंगा नीर, और पाछे लागा हर फिरे कहत कबीर कबीर। परमात्मा पीछे पीछे घूमता है, कबीर साहब अपॉइंटमेंट दे दो जरा, बात कर, कर पाऊं आपके जीवन में, आपके जीवन में आपसे थोड़ी बात कर पाऊं। कबीर साहब आप, आपसे, आपसे प्रार्थना करते हैं, भगवान प्रार्थना करते हैं कबीर साहब से कि आपसे थोड़ी बात कर पाऊं। कबीर साहब कहते हैं जरा बिजी हूँ, बहुत सारे काम करने पड़ते हैं, भगवान अपॉइंटमेंट मांग रहे हैं उनसे। तो ये अवस्था भी आती है। लेकिन जिस जिसने भी इस अवस्था को पाया है उसने कुर्बानियां दी हैं, उसने अपने आप को कुर्बान किया है। तो शॉर्टकट मत समझ लेना, कोई रास्ता आसान नहीं है, लेकिन परम आनंद से भरपूर है। आप भी अपने, अपने जीवन को संवार के जाओगे और आपके कारण अनेक अनेक लोगों का कल्याण होगा। गुरु नानक साहब जी फरमाते हैं, जिन्नी नाम दे आया गए मसक्कत काल, नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल। न केवल उनका खुद का कल्याण हो गया, बल्कि अनेक अनेक लोगों का कल्याण, उनके, उनकी नजर जिस पर पड़ी उनका भी कल्याण हो गया। छोटी बात नहीं है। उस अवस्था में लाकर खड़ा कर देते हैं जीव को, इंसान को, जिसकी खुद की कोई औकात नहीं थी, और उसके, उसके द्वारा संसार का सं-, कल्याण करवाना शुरू कर देते हैं। बात तो बहुत बड़ी है। जन नानक धूड़ मंगै तिस गुरु सिख की। गुरु नानक साहब जी फरमाते हैं, जो आप जपे और अवरे नाम जपावे, जो आप भी जपता है और दूसरों को भी नाम जपाता है, फिर उसको उस अवस्था में लाकर खड़ा कर देते हैं। है तो कृपा, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। तो हम भी एक मिशन बनाएं अपने जीवन में कि हम तो जागेंगे, अपने जीवन में जागृति घटित होगी, और एक दिन ऐसा आएगा कि सारे संसार में, सारे संसार में परमात्मा के नाम का डंका बजेगा। हमारा नहीं, अपने ईगो के पीछे मत भागना। बस यही फर्क है एक भक्त में और एक विभक्त में। वो अपनी ईगो के पीछे भागते हैं, मैं ये करने वाला हूं, मैं फलाना, मैं ढिमका, वो अपनी ईगो को पोषते हैं। एक भक्त जो है अपनी हस्ती को मिटाता चला जाता है। इसलिए आज भी युग युग बीत जाने के बाद भी लोग भूल नहीं पाते। मीरा को भूल गए हैं लोग क्या? शबरी माँ को भूल गए हैं क्या लोग? कितने इंडस्ट्रियलिस्ट के नाम याद हैं जरा देखना, कितने अमेरिका के प्रेसिडेंट्स के नाम आपको याद है जरा देखना, कितने लोगों के याद हैं? लेकिन इतने लोगों इनके याद है ना नाम। धन्ना जाट का नाम याद है, शबरी भील, भील, भीलनी का नाम याद है। एक भीलनी नीच जाति की, कौन याद करता है किसी को, कौन याद करता है? लेकिन भक्ति, भक्ति बिना बहु डूबे सियाने, गुरु की मत तू ले याने, तो गुरु की मत ले। इसलिए कोशिश करना, ये जीवन ऐसे नहीं मिल गया, सफल करना है इस जीवन को। जब लग जरा रोग नहीं आया, जब लग काल ग्रसी नहीं काया, जब लग विकल भई नहीं वाणी, भज ले रे मन सारंग पाणी। हे मेरे मन, तू परमात्मा को भजन कर ले, परमात्मा को याद कर ले, याद कर ले। ये मौका है, ये गोल्डन चांस है। सुबह शाम, सुबह शाम अवधि बीतती चली जा रही है, मौका बीतता चला जा रहा है। कब जागेगा?
कब जागेगा, कब तुझे समझ में आएगी? तो वो टाइम आए इससे पहले, इससे पहले कि मौत तुम्हारे सिर पर आकर खड़ी हो जाए। इसलिए तू अपने परमात्मा को याद कर ले, अपने दिल के अंदर परमात्मा का नाम जप जप के अपनी, अपनी आत्मा का कल्याण कर ले। पलटू साहब जी कहते हैं, नाम नाम सब कहते हैं, नाम ना पाया कोई, नाम ना पाया कोई, नाम की गति है न्यारी, वही सकस को मिले जिन्होंने आशा मारी। होकर करे खामोश हो ना तन को राखे, गगन गुहा के बीच, बीच प्याला प्रेम का चाखे, बिसरे भूख प्यास जाए मन, जाए मन रंग में लागे। पांच पच्चीस रहे बार ज-, जंग संग में सो भागे, आप ही रही अकेल बोल बहु मीठी वाणी, सुनते अब वह बने कहाँ मैं कहूँ बखानी। अब मैं क्या करूं उसकी, क्या बखान करूं उसकी बात। कहते पलटू गुरु प्रताप ते रहे जगत में सोए, राम नाम सब कहते हैं नाम ना पाया कोई। भाग्यशाली हैं वो लोग जिनको गुरु भी मिल गए हैं, नाम भी मिल गया है, तो वो अपने जीवन को सफल करने का प्रयास करते हैं। गोल्डन चांस हाथ में आया है, इस जीवन के बाद इस देही को सिमरे देव, सो देही भज हर की सेव, भजो गोविंद भूल मत जाओ, मानुष जन्म का यही लाओ। ये लाभ है मनुष्य जन्म का, जब लग जरा रोग नहीं आया, जब लग काल ग्रसी नहीं काया, जब लग मौत आकर सिर पर नहीं बैठी और इस जीवन का अंत नहीं कर दिया उसने, उससे पहले पहले परमात्मा का स्मरण करके ऐसा कल्याण करके जाएं कि बस इस संसार में दोबारा सर ना झुकाना पड़े, इस संसार में दोबारा आना ना पड़े। क्यों आए यहाँ पर, क्यों आए? अगर आएंगे कभी तो एनलाइटन होकर आएंगे, अगर आएंगे तो इस संसार को सिर्फ देने के लिए आएंगे, भिखारी बनकर दुनिया से प्रेम की और आनंद की खुशियों की भीख मांगने नहीं आएंगे, देने के लिए आएंगे। अगर आए तो, अगर आए तो, वरना वो भी मर्जी होगी, आए कि ना आए, आए कि ना आए। तो यही तो गु-, एक गुरुमुख के साथ होता है, एक साधक के साथ होता है। वो साधक अपने आप को समेट के चलता है, उसको पता है कि मैं यहाँ आखिरी बार ये गेम खेल रहा हूं, अब दोबारा तो आना नहीं है, इसलिए प्यार से सबसे डील करते हुए चलो आखिरी बार है, क्या फर्क पड़ता है, क्या फर्क पड़ता है। अब जिनको संसार में बार बार आना है, अब उनके साथ कोई कंपैरिजन थोड़ी करोगे आप। जाहिर सी बात है भाई, ये, ये तो हिसाब किताब बना ही रहे हैं, ये तो मस्ती कर रहे हैं, क्योंकि इनको तो बार बार आना है। तो जरा याद रखना अपने आप को, अपने आप को याद रखना और किसी गलत फहमी में मत पड़ जाना, दुनिया से अपने आप का कंपैरिजन करने मत लग जाना कि ये तो मजे ले गए, मैं तो रह गया। भाई इनके और मेरे में कंपैरिजन कितना है, क्यों कंपेयर करूं मैं अपने आप को उन लोगों के साथ जिनका जीवन का ध्येय बिल्कुल डिफरेंट है, उन लोगों से मेरा कोई कंपैरिजन नहीं है। तो इसलिए अपने आप को बिल्कुल क्लियर कट एक लक्ष्य साध के रखा हुआ है, उस लक्ष्य की ओर बढ़े चले जा रहे हैं। सोच लिया है इस जीवन में अपना जीवन सफल करके जाना है, कल्याण करके जाना है और इस संसार के कल्याण में भी कहीं ना कहीं सहयोगी होना है।
राइट, समझ में आ गई है बात? तो सभी से उम्मीद की जा रही है कि अपने जीवन में खूब तरक्की करें, आत्मज्ञान की इस महायात्रा पर निकलें और परमात्मा को पल पल याद करते हुए श्वास श्वास में उसके नाम का जाप करके अपने जीवन को सफल बनाएं। बड़ी मुश्किल से मिला है ये मौका और परमात्मा ने दिया है सिमरण। सबसे बड़ी बात जो है, गुरुदेव ने हमें क्या बता दिया, कबीर साहब फरमाते हैं, कहा भरोसा देह का बिनस जाए छिन माही, श्वास श्वास सिमरण करो और जतन कछु नाही। श्वास सुफल सोई जानिए जो सुमिरण में जाए, और श्वास यो ही गए कर कर बहुत उपाय। जीवन थोड़ा ही भला जो सत सुमिरण होए, लाख बरस का जीवना लेखे कहे ना कोई। कोई क्यों कहेगा लेखे में? लाख बरस भी कोई जी जाए, लेकिन अगर उसने परमात्मा को याद नहीं किया, फिर दृग दृग खाया, दृग दृग पाया, दृग दृग कापड़ अंग चढ़ाया। गुरु नानक साहब जी कहते हैं उसने क्या पहना, क्या खाया, क्या जिया वो। दृग दृग पाया, दृग दृग खाया, दृग दृग कापड़ अंग चढ़ाया, दृग परिवार कुटुंब सहित स्यों जित हुण खसम ना पाया। धिक्कार है ऐसे जीवन पर जिसने परमात्मा की खोज ना की, परमात्मा तक पहुंचने का रास्ता ना खोजा। दृग परिवार कुटुंब सहित स्यों जित हुण खसम ना पाया, पौड़ी छुटकी हथ ना आवे अहला जन्म गवाया। परमात्मा के नाम को भूल क्या, बस एक संसार का सब याद है इसे। ये रिश्ते वो रिश्ते, ये पालूं वो पालूं, सब संसार के अंदर पता है। ये नहीं पता यहां से जाते हुए क्या साथ लेके जाना है। तो अब उस फाइनल चीज की अथा तो भक्ति जिज्ञासा, अब एक बार भक्ति की जिज्ञासा की जाए। जब सारे रास्ते छोड़ के अब अंत में परमात्मा से यही मांगा जाए, अथा तो भक्ति जिज्ञासा कि भक्ति दान मोहे दीजिए गुरुदेवन के देव, और कछु नहीं चाहिए निश्चिंत तुमरी सेव। मांगने वालों ने फिर वही मांगा कि विण तुद होर जे मंगना सिर दुखा के दुख, विण तुद होर जे मंगना सिर दुखा के दुख, देहे नाम संतोखिया उतरे मन की भूख। हे परमात्मा अपना दिव्य नाम मुझे दे ताकि मेरी भूख मिट जाए, भूख मिट जाए, इस आत्मा की भूख मिट जाए। तो डेफिनेटली इस चीज को हम स्वीकार करें, समझें। परमात्मा से अब एक घंटा डेली का मैडिटेशन में जरूर बिताएं। ब्रह्म मुहूर्त का टाइम जो है वो सोकर बिताने के लिए नहीं होता, वो हमेशा जाग कर बिताया जाता है ब्रह्म मुहूर्त। तो खास तौर पे मैंने बोला 3:20 AM to 3:40 AM का जो टाइम होता है ये गोल्डन टाइम है। इस गोल्डन टाइम में अपनी बात परमात्मा को कह दो, कह दो हे प्रभु मैं तेरा हूं और तू मेरा है। ये 20 मिनट, फिर उसके बाद इसी को एक्सटेंड कर दो, शुरुआत करो, इसी को शुरुआत करो और फिर इसी को एक्सटेंड कर दो, एक डेढ़ घंटा दो घंटा बैठो ना, बाबीहा अमृत वेले बोलिया, गुरु नानक साहब जी फरम, गुरु नानक साहब साहब जी फरमाते हैं, बाबीहा अमृत वेले बोलिया ता दर सुनी पुकार। बबीहे ने जब ब्रह्म मुहूर्त में अपनी विनती लगाई ना, तो कहते हैं ता दर सुनी पुकार कि मेघे नु फरमान होया बरसो कृपा धार। अब इसकी बात सुनी जाएगी क्योंकि इसने ब्रह्म मुहूर्त में विनती लगाई है। वो टाइम होता है, गोल्डन टाइम होता है, जरा उठ के अपनी बात परमात्मा से कहो, कहो कि मैं तुम्हारा हूं, मैं तुम्हारी खोज कर रहा हूं, जरा तुम भी अपना हाथ बढ़ाकर मुझे उठा लो, मुझे मेरे साथ जुड़ जाओ, मुझे, मुझे ताकत दो। और याद रखना, वो जब भी आपके साथ आएगा, ये छोटे मोटे सिम्टम जीवन में आएंगे, आने दो ना, क्या फर्क पड़ता है। दुख आएंगे, सुख आएंगे, इन सब के बीच में परमात्मा की कृपा का एहसास भी तो होगा। तो मांगना उससे वही मांगना जो सत्य है, इस सत्य के सिवा कुछ और नहीं मांगना। उसी से उसी की ही चाह रखना, आपसे आप ही की चाहत है, सजदा कदमों में बार बार करूं। ये परमात्मा से मांगते हैं कि प्रभु मिलना है तो फिर यही मिलना है, इससे नीचे कोई बात नहीं करनी। महान हस्तियों ने यही मांगना सिखाया कि विण तुद होर जे मांगना, तुझसे तेरे सिवा कुछ और मांगना, सिर दुखा के दुख। इसलिए देह नाम संतोखिया, ऐसा संतोषप्रद नाम दे कि उतरे मन की भूख, मेरे मन की भूख मिट जाए, मन की भागदौड़ समाप्त हो जाए। तो परमात्मा से आइए उसी दिव्य नाम की भाव बात करते हैं, बात करते हैं, धन्यवाद अदा करते हैं। आपकी कृपा हम पर इसी प्रकार बनी रहे। Thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया। इस सत्र को यहाँ पर अभी, अम, समाप्त करते हैं, यूट्यूब पर अभी समाप्त करते हैं। इस पे, इसको, इस पे हम अभी कंटिन्यू करेंगे। Zoom पर जिनको अभी बैठना हो तो वे यहाँ पर बैठ सकते हैं। आइए एक बार परमात्मा से अपना मोस्ट फेवरेट भजन जिसको हम बार बार चलाते हैं, आइए परमात्मा से वो दात मांग लेते हैं, वो बा-, वो बात मांग लेते हैं।
तुम्हारे सिवा ना कोई चाहत करेंगे, कि जब तक जिएंगे इबादत करेंगे। तुम्हारे सिवा ना कोई चाहत करेंगे, कि जब तक जिएंगे इबादत करेंगे, कि जब तक जिएंगे इबादत करेंगे। नजर चाहती है करना, ये दिल चाहता है।
चलिए इस भजन को हम आगे कंटिन्यू करते रहेंगे। जो जिनको जाना है, समय हो गया, साढ़े नौ का टाइम हमने रखा था, एक घंटा पूरा हो गया है। जिसको जाना है वीडियो को लाइक कर दें अगर अच्छा लगा हो, और आप जाना चाहें तो इसको इस सत्र को यहाँ समाप्त करते हैं। जिनको कंटिन्यू करना है वो Zoom पर शिफ्ट हो जाएं, यूट्यूब पर इतना ही इसको रखा गया है। जो लोग अभी यहाँ पर भी हैं, Zoom पर हैं, एक बार जरा ये लिंक क्लिक कर दें, ये नीचे दिया हुआ है, और जरा वीडियो को लाइक कर दें ताकि ज़्यादा लोगों तक पहुंचने में मदद मिल सके। Thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। सत्र को यहाँ पर समाप्त करते हैं। राइट, जो लोग नहीं जुड़े हुए चैनल से, वीडियो को, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। राइट, जिन्होंने पहले फीडबैक नहीं दी है वो एक बार फीडबैक दे सकते हैं। एक लिंक ये हमने डाला है, अगर किसी को भी अच्छा लगे तो आप यहाँ पर एक बार फीडबैक दे सकते हैं। Thank you very much. जिनको ज्वाइन करना है हमारा टेलीग्राम ग्रुप, टेलीग्राम का, व्हाट्सएप का भी फ़िलहाल सामने नहीं है, टेलीग्राम का लिंक डाल रहा हूँ। किसी को भी लगता है कि उनको नोटिफिकेशन चाहिए, जुड़ना है, तो यहाँ पर टेलीग्राम का ग्रुप है, आप यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप, आपको सारे यहाँ से व्हाट्सएप का लिंक वगैरह दे देंगे, आपके क्वेश्चन के आंसर भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। Right, thank you very much. बोलो जयकारा बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय, श्री सतगुरुदेव भगवान की जय। Thank you very much. यहाँ समाप्त करते हैं। राइट, भजन चालू रहेंगे।
तुम्हें प्यार करना, नजर चाहती है दीदार करना, ये दिल चाहता है तुम्हें प्यार करना। तेरे श्री चरणों के पास जब आए, मस्ती लाही में दिल झूम जाए। तेरे श्री चरणों के पास जब आए, मस्ती लाही में दिल झूम जाए। सदा ही मिले बस प्यार तुम्हारा, इसे अपनी खुश किस्मत कहेंगे।
चलिए,
हीरा जन्म अनमोल सुमिरन कर लो जी, हीरा जन्म अनमोल चोला रंग लो जी, इसका न लागे मोल चोला रंग लो जी, इसका न लागे मोल। कृपा कर दी हरि ने तुझ पर मानस जन्म दिलाया, मानस जन्म दिलाया। कृपा कर दी हरि ने तुझ पर मानस जन्म दिलाया, मानस जन्म।
जिनको Zoom पर रहना है वो Zoom नीचे लिंक दिया हुआ है Zoom पर, अगर आपको भजन एंजॉय करने हैं तो आप Zoom पर ज्वाइन कर सकते हो। नीचे लिंक दिया हुआ है, किसी को भी आना है तो ज्वाइन कर सकते हो। यूट्यूब पर अभी से हम फिनिश कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया।